तो दोस्तों मेरे mobikwik के वीडियो पे किसी ने कमेंट किया था कि अगर mobikwik zip ka paisa हम बैंक में transfer कर लेते हैं और इसका पैसा नहीं देते तो ये लोग क्या कर लेंगे, हम जो है अपनी लोकेशन पर रहते नहीं, हम किराए पर रहते हैं, ऐसा कुछ सवाल उनका था। तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको लाइव प्रूफ दिखा देता हूँ, कर तो कुछ नहीं लेंगे लेकिन आपके साथ कितनी बड़ी परेशानी क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख लीजिएगा कि यहाँ पर हमने उनचास सौ तेरह रुपया लिया था और यहाँ पर जो है अड़तालीस सौ चौरासी डबल पैसा मेरा हो गया है। ये है चार्जेस, ये चार्जेस इन्होंने लगा रखे हैं, कितने हैवी चार्जेस। अभी मैं आपको दिखाऊंगा कितने दिन के ये चार्जेस हैं। यहाँ पे आप यहाँ पे देख सकते हैं बोनस चार्ज, यहाँ पे 2.5 लेट फी, एक परसेंट चार्ज, पॉइंट एक परसेंट चार्ज, और यहाँ पे आप देख सकते हैं कितना यहाँ पे लगा हुआ है। अब देखिए जो आप अगर इसका जो है पैसे को अपने जो बैंक में transfer कर लेते हैं अगर, और आपके मन में भी ई आर आर नहीं देंगे हम पैसे, तो यहाँ पर आप एक बार यहाँ पर नज़र डाल लें। यहाँ पर मैं व्यू ऑल पर क्लिक करूँगा। अब आप पेनल्टी देख सकते हैं कि कितनी ज़्यादा पेनल्टी, डेली सात सौ, सात सौ नब्बे रुपये, तिहत्तर रुपये, अस्सी रुपये, और इन्होंने कितनी ज़्यादा पेनल्टी यहाँ पे लाइन लगी हुई है। अभी कितने दिन के मेरे पैसे डबल कर दिए वो भी मैं आपको अभी दिखा देता हूँ। और दूसरी बात ये भी मैं आपको बताऊँगा कि अगर आप नहीं देते, जहाँ पे भी रहेंगे वहाँ पे ये लोग पहुँच जाएंगे आपकी लोकेशन को ट्रेस करके। अब यहाँ पे आप देख लीजिए, यहाँ पे मुझे हो गए हैं ओवर ड्यू छिहत्तर दिन, छिहत्तर दिन यानी कि लगभग जो है आ, दो महीने से ज़्यादा हो गए हैं। तो उसके बाद जो है इन्होंने मेरा पैसा और जो मैंने transfer किया था उनचास सौ तेरह रुपये किया हुआ था, अड़तालीस सौ चौरासी रुपये इन्होंने कर दिया है। अब देखिए अगर आप जो स्टार्टिंग में आप पैसा लेते हैं तो सोचते हैं चलो पाँच हज़ार रुपया मुझे मिला है लिमिट और इसको मैं बैंक में transfer कर लेता हूँ और दस बीस पचास सौ रुपया जो भी लगता है उसका चार्ज दे के और चलो बहुत बढ़िया है mobikwik। लेकिन जो है ये पैसा आपसे तभी कमाते हैं जब आप लेट कर देते हैं। लेट कर देते हो तो इतना ज़्यादा कर देंगे। अब आप सोचिए कि यहाँ पर अगर मैं ना दूँ लगभग पाँच छः महीने तो अभी जाके पचास साठ हज़ार रुपये पहुँचा देंगे मेरा, ठीक है। अब जब पहुँचा देंगे तो अब हमारे घर पर जाएंगे तो पाँच हज़ार रुपये की बात नहीं करेंगे, ये सीधा बात करेंगे पचास हज़ार रुपये की पेनल्टी जोड़ के कितना रुपया इन्होंने मेरा लिया नहीं दे रहे हैं। अब वो पाँच हज़ार रुपये के चक्कर में आप कितना जो है मेंटली परेशान हो सकते हैं। आपके मोहल्ले में आपकी फ़ोटो दिखाएंगे, आपने इसमें लगाई होगी जो अपलोड की होगी, अगर तो नहीं की होगी तो नाम, नाम जो है पूछ के वहाँ पे चारों तरफ पूछेंगे और आपके नंबर पे बार बार कॉल करेंगे, व्हाट्सएप पे कॉल करेंगे। आपने आपके जो है mobikwik में आपने लोकेशन को भी दिया होगा, तो आप जहाँ पर भी होंगे वहाँ पर ये पहुँच जाएंगे। लेकिन तरीका इसका यही है कि आप टाइम से पैसा लें और टाइम से इसका पेमेंट करते हैं ना तो आपके लिए फ़ायदेमंद है। अगर आप लेट कर जाते हैं और आपकी पेनल्टी जुड़ जाती है तो इसका तरीका ये है कि आपकी हज़ार दो हज़ार पेनल्टी हो गई तो इनके जो कस्टमर केयर एजेंट का कॉल आता है तो उनसे आप सेटलमेंट की बात करें, बोलेंगे सर ऐसा है कि मेरे पास इतना पैसा ही है, जितना मैंने निकाला उतना ही हम दे सकते हैं। तो एक दो बार तो वो बोलेंगे कि नहीं जो है ऐसा करूँगा पचास परसेंट में पेनल्टी हटा देंगे, लेकिन आप फुल पे डटे रहिए कि सर मुझे मतलब जितना मैंने लिया उतना ही हम दे पाएंगे, मेरे पास पैसा है नहीं। तो तीन चार बार कॉल करने के बाद वो एकदम जीरो आपका कर देंगे और आपने जितना भी लिया होगा, जैसे हमने लिया है उतना ही हम दे के अपना फंड छुटा सकते हैं। अब मेरे जो है अब देने की बात हो रही है तो हमारा जितना भी उनचास सौ तेरह रुपये ये दे के मेरी यहाँ पे फंड छूट जाएगा और टेंशन मुफ्त में हो जाऊंगा। वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो इस वीडियो को लाइक दोस्तों जरूर कर दें, जिससे और लोगों के पास ये जानकारी जाए। धन्यवाद।